दोस्तों क्या आप जानते कि आपके सरीर को मिल सकते हैं 10 फाइदे अगर आप सुबा खाली पेट गर्म गिलास पानी पीते हैं पानी हर तरीके से हमारे लिए फाइदे मंद होता है लेकिन अगर हम गुनगोना पानी पीएं तो हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा लाग दायक होता है किसी भी तरह की सारीरिक प्रेशानी होने पर डाक्टर हमें पानी पीने की सला देते हैं और दिन में कम से कम रोज 10 गिलास पानी पीना चाहिए जिससे आपका digestive system, skin और बाल healthy रहते हैं तो चलिए हम जानते हैं उस 10 फाइदों के बारे में नमबर एक है अधिकतर पेट की बीमारी दूसित पानी पीने से होती है अगर पानी को गर्म करके फिर ठंडा करके पीएं तो अधिकांस बीमारियां दूर हो जाएंगी दूसरा नमबर है अगर भूग ना लगे तो एक गलास गर्म पानी में निम्बू का रस और काली मिर्च नमक डाल कर पीएं soft brain की जगा गुनगुना पानी या निम्बू पानी पीयां करें आपका energy level बढ़ेगा और digestive system भी सही रहेगा और तीसरा नमबर है रोजाना गर्म पानी पीने से blood circulation तेज हो जाता है पानी पीने से ACDT हंटती है क्योंकि पेट साफ रखता है चौथा नमबर है सुबा सुबा एक गलास गुनगुना पानी कबज के जड़ को खत्म कर देता है पानी जोणों को चिकना बनाता है और जोणों का दर्द भी कम करता है अच्वा नमबर है सरदी जुखा में रोज गुनगुना पानी पीने से आराम मिलता है कुछ लोग ज़्यादा ही ठंडा पानी पी लेते हैं इससे गुर्दे खराब हो सकते हैं इसलिए ज़्यादा ठंडा पानी ना पीएं छे नमबर है अगर स्किन पर रैसेज पढ़ जाते हैं या तवचा सिकुल रही होती है तो रोज दुबा गुनगुना पानी पीएं अगर आप चाय या काफी ज़्यादा पीते हैं तो उसकी जगा ग्रेन टी पीएं इससे आपकी एनरजी बढ़ती है और आपके सरीड पर अच्छा प्रभाव पड़ता है सात्वा नमबर है गुनगुना पानी पीने से आपकी स्क्रीन ग्लो करने लगती है यानि की चमकने लगती है निखार आने लगता है वजन कम करने के लिए ठंडे पानी की जगा गुनगुना गर्म पानी पीने आपके सरीड के लिए फाइदे मंद होता है नमबर आठ है दमा के मरीजों के लिए तला भुना खाने के बाद गर्म पानी पीना बहुत ही लाबदायक होता है सुबा उटने के बाद गर्मिया गुनगुने पानी में सहद और निम्बो डाल कर पिया करें इससे ताक्सिक एलिमेंट सरीर से निकल जाते हैं और यूमन सिस्टम भी सही रहता है नौवा नमबर है अगर आपको हमेशा ठकान महसूस होती है तो रोज सुबा सुरवात एक गिलास गुनूने पानी से करें दिन भर तरो ताजा महसूस करेंगे हमारी मानस्पेसियों का 80% भाग पानी से बना होता है इसलिए पानी पानी से मानस्पेसियों की एटन भी दूर हो जानकर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्षन में कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे अपने मित्रों के साथ इसको सेर करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में